तो दोस्तो Xiaomi के Redmi Note 7 को टक्कर देने के लिए जल्दी Realme का 3 Pro भी होने वाला है launch और जिसकी कुछ special features जो होते हैं लीक हो रहे हैं और क्या कुछ है special features आएए जानते हैं अपनी इस वीडियो के अंदर तो दोस्तो इसमें हमें glassy back देखने को मिल जाएगा जो की बहुती बड़िया display के साथ आने वाला है इसके साथ हमें इसमें corning gorilla glass भी देखने को मिल सकता है वहीं अगर मैं resolution की बात करें तो इसमें HD resolution देखने को मिल जाएगा वहीं अगर हम बात करते हैं इसमें fingerprint के बारे में तो इसमें in screen fingerprint देखने को मिल सकता है वहीं अगर मैं बात करूँ अब इसमें processor के बारे में तो इसमें dual code का processor देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ snapdragon 710 का processor इसमें देखने को मिलेगा जैसा कि हमें Xiaomi Mi 8SC और Nokia 8.1 में देखने को मिला था वहीं अगर मैं memory के बारे मैं बात करूँ तो इसमें memory के 3 variants हमारे पास आ सकते हैं जिसमें 4GB, 32GB, 4GB, 64GB और 6GB, 64GB वाले 3 variants हमें देखने को मिल सकते हैं वहीं अगर मैं बात करता हूँ इसके camera के बारे में तो इसमें हमें Sony IMX sensor का camera देखने को मिलेगा जो कि IMX 586 और दूसरा camera 519 वाला भी हो सकता है जैसा कि हमें OnePlus 60 में देखने को मिला था वहीं अगर मैं बात करता हूँ इसमें battery की तो इसमें हमें charge a milliampere की battery देखने को मिलेगी जो कि VOOC 3.0 को support करने वाली होगी जैसा कि हमें Find X में देखने को मिली थी अब अगर वहीं मैं इसके launch date के बारे में बात करता हूँ तो ये April के मंत में launch होने वाला है हलाकि पहले 9 April इसके expected date थी लेकिन अब 9 April ना होकर इसकी date कुछ ज़्यादा बढ़ गई है यानि कि थोड़ा बात में लेकिन April में हमें ये देखने को मिल सकता है वहीं अगर मैं बात करूं उसके pricing की तो ये साफ तोर पर mid range smartphone का king होने वाला है Indian market में तूकि इसने पूरी तयारी की है Redmi Note 7 Pro और Redmi Note 7 को टकर देने की इसलिए Realme को जो price है वो राण 15 से 20 हजार के बीच में होने वाला है तो यही कुछ है Realme 3 Pro के specs और leaks अगर वीडियो पसंदा दे वीडियो को like कर देना और चैनल को subscribe जूब कर देना मिलते अपने नेक्स वीडियों तो तक लिए good bye